हमारे दैनिक जीवन में हम कुछ उपकरणों पर इस प्रकार डिपेंड हो चुके हैं कि हम उनके बिना काम करना ही नहीं चाहते। जैसे कि ये कैलकुलेटर, गणना करना आता है पर गणना करने की बारी आए तो हम कैलकुलेटर ढूंढते हैं। वैसे ही mic, pen drive, digital camera, desktop, laptop, tab और ये मोबाइल, जिसके बिना तो दिन की शुरुआत ही नहीं होती। उठते ही सबसे पहले मोबाइल ढूंढते हैं, सोते समय भी हम मोबाइल ही ढूंढते हैं। और ये टीवी, घर का एक सदस्य ना रहे, कहीं चला जाए तो चल जाता है, लेकिन टीवी एक दिन रिचार्ज ना हो तो हमारा काम नहीं चलता। ऐसा लगता है कि घर पूरा सुना सुना है। और इस तरीके के डिवाइस किस तरह से काम करते हैं? एक्चुअली इन डिवाइसों में इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है। इलेक्ट्रॉन के नियंत्रित प्रवाह से काम करने वाले इन डिवाइसों को हम कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। और फिजिक्स की या विज्ञान की वह शाखा जिसमें हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसों का अध्ययन करते हैं, इसे हम कहते हैं ELECTRONICS। हम यहाँ पर ये दो प्रकार का कंप्यूटर देख रहे हैं और ये दो प्रकार की टीवी देख रहे हैं। एक बड़ा सा भारी भरकम ज़्यादा जगह घेरने वाला है और दूसरा फ्लैट, स्मार्ट और स्लिम है। ये दोनों ही इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस अलग-अलग क्यों हैं? क्योंकि ये दोनों अलग-अलग टेक्नोलॉजी पर आधारित हैं। इसका मतलब हम कह सकते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक वैक्यूम ट्यूब यानी कि निर्वात नलिका और दूसरा अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक युक्तियां यानी कि SEMICONDUCTOR ELECTRONIC DEVICE। जो ये बड़ा सा भारी भरकम दिखने वाला है वो वैक्यूम ट्यूब यानी कि निर्वात नलिका पर आधारित है और फ्लैट स्मार्ट स्लिम वाला वो आधारित है अर्धचालक यानी कि SEMICONDUCTOR पर। जो निर्वात नलिकाएं होती हैं वो एक्चुअली एक कांच का ट्यूब होती हैं जिसके अंदर होता है इलेक्ट्रोड। ये दिखने में कुछ इस प्रकार दिखती हैं। यहाँ पर हम निर्वात नलिका में देखें तो ये निर्वात डायोड होते हैं, निर्वात ट्रायोड होते हैं, टेट्रोड होते हैं, पेंटोड होते हैं। इसमें अलग-अलग टर्मिनल्स की को काउंट कर कर हम बता सकते हैं कि वो डायोड है कि ट्रायोड है कि टेट्रोड है या पेंटोड है। जिसमें दो वॉल्व होते हैं, दो टर्मिनल होते हैं, वो कहलाता है डायोड। तीन टर्मिनल वाला ट्रायोड, वैसे ही चार टर्मिनल वाला टेट्रोड और पांच टर्मिनल वाला पेंटोड। जो निर्वात डायोड होते हैं उसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एक कैथोड और दूसरा एनोड। ट्रायोड में तीन होते हैं, एक कैथोड, एनोड और ग्रिड। वैसे टेट्रोड में चार इलेक्ट्रोड होंगे और पेंटोड में पांच इलेक्ट्रोड होते हैं। जब कैथोड को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से गर्म किया जाता है तो उसमें से इलेक्ट्रॉन निकलने लगते हैं और इलेक्ट्रोडों के बीच वोल्टता में परिवर्तन करके, मतलब वोल्टेज को चेंज करके इन इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को नियंत्रित किया जाता है। इस प्रकार ये निर्वात नलिकाएं काम करती हैं। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का प्रवाह कैथोड से एनोड की ओर होता है, यानी कि वन डायरेक्शन होता है, एक ही दिशा में होता है, इसलिए इनको हम वॉल्व भी कहते हैं। पर जो अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक युक्तियां होती हैं वो अर्धचालक से बनी हुई होती हैं और इसमें आवेश वाहकों की संख्या और आवेश वाहकों के प्रवाह को नियंत्रित किया जाता है। Semiconductor ELECTRONIC युक्तियों का यदि हम उदाहरण देखें तो इसमें आते हैं डायोड, ट्रांजिस्टर और आईसी। जिसका दो छोर है वो डायोड, जिसमें तीन टर्मिनल है, तीन छोर हैं वो है ट्रांजिस्टर, और जिसमें बहुत सारे टर्मिनल हैं वो है आईसी। आईसी का फुल फॉर्म है इंटीग्रेटेड सर्किट, जिसे हम कहते हैं एकीकृत परिपथ। अब जब हम दो प्रकार का टीवी देख रहे थे तो उनमें से हम किसको प्रीफर करना चाहते हैं? जो ज़्यादा जगह घेरता है, भारी भरकम है उसको, या जो फ्लैट या स्लिम है उसको? नेचुरल सी बात है, जो फ्लैट और स्लिम है उसको। यानी कि हम कह सकते हैं कि ये जो दो प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं, निर्वात नलिका और अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, इन दोनों में अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। क्यों? क्योंकि पहला तो ये आकार में छोटे होते हैं, छोटे होते हैं तो हमको कैरी करने में आसान होता है। जैसे कि पहले आप देखते थे कि कंप्यूटर को हम सिर्फ अपने टेबल पे ही रख पाते थे, बहुत भारी भरकम होता था, एक टेबल से दूसरे टेबल में भी हम शिफ्ट नहीं कर पाते थे। अब वो धीरे-धीरे से टेक्नोलॉजी इंक्रीज़ होने पर, डेवलप होने पर, आईसीज का, सेमीकंडक्टर्स का इस्तेमाल कर कर वो छोटे होते जा रहे हैं और उसको हम आसानी से बैग में भरने लगे, कैरी बैग में, और अब तो हम अपने पर्स में भी भर लेते हैं, जिसको हम टैब के नाम से जानते हैं, और उससे छोटा हो गया है मोबाइल, मतलब उसको हम अपने जेब में भी रखकर आसानी से घूम सकते हैं। दूसरा, इसमें इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन तो होता नहीं है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन करने वाला तंतु यहाँ पर नहीं होता, इसलिए इनको स्विच ऑन करते ही ये स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि इसको गर्म करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। तीसरा, ये कम डीसी वोल्टेज पे भी कार्य करते हैं, ये सस्ते होते हैं और ये टिकाऊ होते हैं, और बहुत इंपॉर्टेंट, ये सुरक्षित होते हैं, क्योंकि ये कांच के जैसा आवरण तो इसमें होता नहीं है, इसलिए इसको अगर इधर-उधर उठा लिया जाए, इसमें धक्का लग जाए तो इसमें ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता, ये सुरक्षित होते हैं।
इनकी शक्ति व्यय कम होती है और इनकी दक्षता अधिक होती है, इसीलिए अर्धचालक युक्तियों का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये अर्धचालक क्या होते हैं? यदि हम देखें तो ठोसों को उनकी चालकता या प्रतिरोधकता के आधार पर हम तीन भाग में वर्गीकृत करते हैं। पहला, धात्विक चालक। धात्विक चालक में धारा का प्रवाह आसानी से होता है। और धारा का प्रवाह कौन करता है? क्योंकि धात्विक चालक में मौजूद होते हैं ढेर सारे मुक्त इलेक्ट्रॉन। यह इलेक्ट्रॉन और मुक्त इलेक्ट्रॉन दोनों में डिफरेंस है, क्योंकि यदि हम पदार्थ की बात करें, क्योंकि हर पदार्थ में परमाणु होते हैं और परमाणु के अंदर क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो सभी पदार्थ के अंदर इलेक्ट्रॉन तो होता ही है, लेकिन यदि हम इस परमाणु का कंस्ट्रक्शन देखें तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो शेल, सबशेल में अपनी ऊर्जा के अनुसार भरे जाते हैं। जो बाह्य कक्ष के इलेक्ट्रॉन होते हैं, यदि उनको ऊर्जा दी जाती है तो वो अपने शेल से बाहर निकल जाते हैं, यानी परमाणु से बाहर निकल जाते हैं। और ये इलेक्ट्रॉन जो परमाणु से बाहर निकल चुके हैं पर अभी भी पदार्थ के अंदर घूमने में सक्षम हैं, इन इलेक्ट्रॉनों को हम कहते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन। और यही मुक्त इलेक्ट्रॉन ही धारा का प्रवाह करते हैं। बच्चों, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हम हमेशा कहते हैं धारा प्रवाहित हो रही है, पर वास्तव में वहाँ धारा प्रवाहित नहीं होती। प्रवाह किसका होता है? आवेशों का। ये आवेश धन भी हो सकते हैं और ऋण आवेश भी हो सकते हैं, पर जब हम चालक की बात करें तो वहाँ पर आवेश होते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन, यानी कि ऋणात्मक आवेश। तो धात्विक चालक में धारा का प्रवाह क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पे ढेर सारे मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। और इन धात्विक चालक के उदाहरण यदि हम देखें तो सारे धातु जैसे कि सोना, चांदी, तांबा, लोहा, ये सारे धात्विक चालक हैं। नेक्स्ट है विद्युत रोधी। विद्युत रोधी ऐसे पदार्थ होते हैं जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अभाव होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया बच्चों कि हर पदार्थ में इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन यहाँ पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अभाव होता है। और जब मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे तो यह धारा का प्रवाह कभी भी किसी भी स्थिति में नहीं होता। जैसे कि लकड़ी, कांच, एबोनाइट, हीरा, एस्बेस्टस, ये कभी भी किसी भी स्थिति में भी धारा का प्रवाह नहीं करते। अर्धचालक ऐसे पदार्थ होते हैं जिनकी चालकता चालक और विद्युत रोधी के बीच की होती है।
बीच की होती है का मतलब ये कम ताप पर विद्युत रोधी की तरह काम करते हैं, मतलब ये शून्य केल्विन पे लें तो पूर्ण रूप से विद्युत रोधी रहते हैं, क्योंकि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन का अभाव रहता है। लेकिन कमरे के ताप में ही इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं और ताप बढ़ाते जाने पर ये और अच्छी तरह से चालक की तरह कार्य करने लगते हैं। इसका मतलब ये विद्युत रोधी से चालक बन जाते हैं यदि ताप को बढ़ाया जाए। ऐसे पदार्थ को हम कहते हैं अर्धचालक। अर्धचालक का यदि उदाहरण हम देखें तो पहले तो इनके प्रकारों में हम देखें तो तात-, तात्विक अर्धचालक और दूसरा है यौगिक अर्धचालक। तात्विक अर्धचालक में केवल दो ही हमारे पास हैं, वो है सिलिकॉन और दूसरा है जर्मेनियम। ये दोनों ही चौथे समूह के तत्व हैं। सिलिकॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर 14 है और जर्मेनियम का एटॉमिक नंबर 32 है। यौगिक अर्धचालक का उदाहरण है gallium arsenide, cadmium sulphide, cadmium selenide, cadmium telluride और इंडियम फॉस्फाइड। चालक, विद्युत रोधी और अर्धचालक के बारे में डिटेल में पढ़ने के लिए हम परमाणु के ऊर्जा स्तर को देखते हैं। हम जानते हैं कि हर परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन विभिन्न कोश और उपकोशों में घूमते रहते हैं। हमारे पास कोश के एल एम एन है और उसमें उपकोश हैं, सब सेल हैं एस पी डी एफ। अब परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन उनकी ऊर्जाओं के आधार पर विभिन्न नियमों के अनुसार निम्न ऊर्जा से लेकर उच्च ऊर्जा तक भरे जाते हैं। जो उपकोश में इलेक्ट्रॉनों की विभिन्न ऊर्जा होती है उसे हम उसका ऊर्जा स्तर कहते हैं। और इस ऊर्जा स्तर को यदि हम चित्रित करते हैं, दिखाते हैं, तो वो किस प्रकार बनता है? इस प्रकार समांतर रेखाओं से उनको दिखाया जाता है। और ये समांतर रेखाओं में जो अंतर दिख रहा है ये उनके ऊर्जा के अनुपात के अनुसार होता है। अगर ऊर्जा का अंतर अधिक है तो ये गैप ज़्यादा होंगे और कम है तो ये गैप कम होंगे। इस प्रकार हम किसी भी परमाणु के ऊर्जा स्तर को दिखाने का प्रयास करते हैं। ये ऊर्जा स्तर लाइन यानी कि समांतर रेखाओं के रूप में है। ये केवल एक सिंगल आइसोलेटेड विलगित परमाणु का ऊर्जा स्तर है।
लेकिन किसी भी पदार्थ में जब परमाणु क्रिस्टल बनाने के लिए एक दूसरे के करीब आते हैं, तब उनके ऊर्जा स्तर में परिवर्तन होता है, क्योंकि विभिन्न परमाणुओं के जो ऊर्जा स्तर है वो आपस में मिलने लगते हैं। क्योंकि जब एक परमाणु दूसरे परमाणु के पास आता है तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन आंतरिक कक्षा में होते हैं, मतलब अंदर के शेल में होते हैं, वो प्रभावित नहीं होते, लेकिन जो बाहर के शेल में होते हैं वो एक दूसरे को अफेक्ट करने लगते हैं। उसके कारण क्या होता है, जो आंतरिक ऊर्जा स्तर है उसमें ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता, पर जो बाहरी ऊर्जा स्तर है उसमें प्रभाव पड़ता है। यदि हम देखें यहाँ पर एक क्रिस्टल के बहुत सारे परमाणु हैं जो क्रिस्टल बनाने के लिए एक दूसरे के पास आए हुए हैं। हमने एक परमाणु का ऊर्जा स्तर देखा, यदि दूसरे परमाणु का भी साथ में बनाएं तो ये रेखा एक के ऊपर एक बन जाएगी, और ऐसे ही विभिन्न ऊर्जा स्तर एक के ऊपर एक यदि हम बनाते रहें तो ये जो ऊर्जा स्तर की बहुत सारी लाइनें हैं वो हमको स्पष्ट दिखाई नहीं देंगी, बल्कि एक मोटे बैंड के रूप में हो जाएंगी, और इसको हम नाम देते हैं ऊर्जा बैंड का। तो जब हम किसी क्रिस्टल की बात करें, पदार्थ की बात करें, क्योंकि उसमें एक परमाणु नहीं होता, ये बहुत सारे परमाणुओं से मिलकर बना होता है, इसलिए यहाँ पर हम ऊर्जा बैंड की बात करते हैं। यदि हम एक उदाहरण के रूप में सिलिकॉन लें, सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर होता है 14, और यदि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो ये होता है one S two, two S two, two P six, three S two, three P two. इस प्रकार इन 14 इलेक्ट्रॉनों को ऊर्जा के आधार पर इन उपकोषों और कोशों में भरा जाता है। सबसे कम ऊर्जा वाले कोश सबसे पहले भरे जाते हैं और उसके बाद ज़्यादा ऊर्जा वाले कोशों को भरा जाता है। यदि हम देखें सिलिकॉन परमाणु यदि क्रिस्टल बनाने के लिए पास आते हैं तो उनके ऊर्जा में क्या फ़र्क पड़ेगा, उसकी ऊर्जा स्तर या ऊर्जा बैंड किस प्रकार बनेगी। इसके लिए हम अंतरा परमाणु अंतराल और ऊर्जा के बीच में एक ग्राफ बनाते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार इन ऊर्जा स्तर में परिवर्तन होता है। यदि ये सिलिकॉन के परमाणु दूर-दूर हैं, ये हमने डिस्टेंस यहाँ पर d लिया है, मतलब d से बाहर यदि हम देखें तो ये परमाणु दूर-दूर हैं, तो ये सारे ऊर्जा स्तर हमको स्पष्ट नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर लाइन से हम देखें one S two, two S two, two P six, three S two, three P two, इस प्रकार 14 इलेक्ट्रॉनों के ऊर्जा स्तर बिल्कुल स्पष्ट है। अब इस इंटर एटॉमिक डिस्टेंस को कम किया जाए, हम यदि D से आगे की ओर बढ़ते हैं मतलब एटॉमिक डिस्टेंस को कम करते हैं। तब हम देखते हैं जो बाह्य सबकोश है, आउटर मोस्ट ऑर्बिट है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि यही आपस में सबसे पहले मिलते हैं। इसलिए यहाँ पर हम देखें तो बैंड फॉर्मेशन हो रहा है, ये ऊर्जा अंतराल आपस में मिल रहे हैं और नीचे के ऊर्जा स्तर देखें तो वो अभी भी स्पष्ट है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन अंदर के कोश में है उन पर फर्क नहीं पड़ता। अब यदि हम एटॉमिक डिस्टेंस को और कम करें तब हम देखते हैं कि ये ऊपर के जो दो कोश हैं थ्री एस टू और थ्री पी, ये आपस में मिलने लगे हैं। यदि हम किसी एक ऑर्बिट की बात करें, जैसे कि हम वन एस टू की बात करें, यदि इस क्रिस्टल में एन परमाणु हैं, हम एक सिलिकॉन क्रिस्टल की बात कर रहे हैं जिसमें एन परमाणु हैं, तो पहले वाले वन एस टू में कितनी अवस्थाएँ होंगी? यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन हैं तो यहाँ पर टू एन अवस्थाएँ होंगी। वैसे ही हम बात करें टू एस टू की, तो यहाँ पर भी दो इलेक्ट्रॉन हैं, तो यहाँ पर भी ऊर्जा अवस्था टू एन होगी। यदि three P, two P six को देखें तो यहाँ पे छः इलेक्ट्रॉन हैं, तो यहाँ पर सिक्स एन अवस्थाएँ होंगी। वैसे ही थ्री एस टू देखें तो यहाँ पे टू एन अवस्थाएँ होंगी और थ्री पी टू देखें तो यहाँ पर होंगी सिक्स एन अवस्थाएँ, क्योंकि पी सबकोश की कैपेसिटी कितनी होती है, छः इलेक्ट्रॉनों की होती है, तो यहाँ पर सिक्स एन अवस्थाएँ होनी चाहिए। पर यहाँ पर थ्री पी टू है, केवल दो ही इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब ये है कि टू एन अवस्थाएँ भरी होंगी और फोर एन अवस्थाएँ यहाँ पर खाली होंगी। तो यहाँ पर हम देखें तो थ्री एस टू और थ्री पी टू ये दोनों की ऊर्जा अवस्थाएँ यहाँ पर मिक्स होने लगी हैं। तो टोटल कितनी अवस्थाएँ हो जाएँगी? थ्री पी की सिक्स एन अवस्थाएँ और थ्री एस की टू एन अवस्थाएँ, टोटल एट एन अवस्थाएँ यहाँ पर मिक्स हो जाएँगी। तो यहाँ पर एक बड़ा सा चौड़ा सा बैंड जो दिख रहा है वो एट एन अवस्थाओं का है। उसके बाद यदि हम एटॉमिक डिस्टेंस को और कम करें तब हम देखते हैं कि यहाँ पर जो एट एन ऊर्जा अवस्था थी उनमें विभाजन होने लग रहा है, ये अलग होने लग रही हैं। फोर एन अवस्थाएँ एक तरफ हो जाएँगी और फोर एन अवस्थाएँ एक ओर हो जाएँगी। इस प्रकार यहाँ पर अंतराल को कम करते जाने पर हम पाते हैं कि अवस्थाओं में विभाजन होने लगता है और यहाँ पर दो बैंड बन जाते हैं।
नीचे कम ऊर्जा वाला बैंड, इसको हम कहते हैं संयोजी बैंड यानी कि वैलेंस बैंड, और ऊपर अधिक ऊर्जा वाला बैंड, इसको हम कहते हैं चालन बैंड यानी कि कंडक्शन बैंड। चालन बैंड और कंडक्शन बैंड दो महत्वपूर्ण बैंड होते हैं जिसके आधार पर हम चालक, विद्युत रोधी और अर्धचालक को विभाजित कर सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं। इन बैंड को यदि हम डायग्राम में देखें तो इस प्रकार बनाया जाता है। यहाँ पर जो संयोजी बैंड है, जो संयोजकता बैंड है, ये भी पूरे ऊर्जा अवस्थाओं से भरा हुआ है, इनकी ऊर्जा कम है। और जो चालन बैंड है ये भी ऊर्जा अवस्थाओं, ऊर्जा स्तरों से भरा हुआ है, पर इनकी ऊर्जा अधिक है। जो संयोजी बैंड की अधिकतम ऊर्जा है उसको हम ईवी से दर्शाते हैं, एनर्जी ऑफ वैलेंस बैंड लिखते हैं ईवी से। और जो चालन बैंड की सबसे न्यूनतम ऊर्जा स्तर है, न्यूनतम ऊर्जा अवस्था, उसको हम ईसी से दर्शाते हैं। ये ईसी और ईवी का जो अंतर है, यानी चालन बैंड और संयोजी बैंड में जो ऊर्जा का अंतर है, इसको हम लिखते हैं ईजी, और इसे हम कहते हैं वर्जित ऊर्जा अंतराल, और इसे हम वर्जित ऊर्जा अंतराल के नाम से भी जानते हैं, जिसे इंग्लिश में फॉरबिडन एनर्जी गैप कहते हैं। अब इस चालन बैंड और संयोजी बैंड को कंपेयर करें तो संयोजी बैंड या तो पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉनों से भरा होगा या आंशिक रूप से तो इलेक्ट्रॉनों से भरा होगा ही, पर चालन बैंड जो है वो खाली ही दिखता है अर्धचालक में यदि हम देखें तो। यहाँ पर हमने जो अंतरा परमाणुक अंतराल और ऊर्जा के बीच में जो ग्राफ प्लॉट किया, जो डायग्राम देखा, ये semiconductor सिलिकॉन ये जर्मेनियम का है। यहाँ पर हमने चालन बैंड और संयोजी बैंड के बीच में अंतर पाया, पर ऐसा चालक के लिए नहीं होता। चालक की बात करें यदि हम तो ये बैंड डिफरेंट टाइप का दिखता है। अब इस बैंड डायग्राम के आधार पर हम चालक, कुचालक यानी कि विद्युत रोधी और अर्धचालक को पढ़ते हैं। तो इस प्रकार हमने यहाँ पर दो बैंड देखा, एक संयोजी बैंड और दूसरा चालन बैंड। अब जो संयोजी बैंड है वो आंशिक रूप से भरा होता है या तो पूर्ण रूप से भरा होता है, पर चालन बैंड अर्धचालक में खाली होता है। पर सभी में ऐसा नहीं होता। चालक में स्थिति अलग होती है और विद्युत रोधी में स्थिति अलग होती है। यहाँ पर हम बैंड डायग्राम के आधार पर अब चालक, विद्युत रोधी और अर्धचालक को समझने की कोशिश करते हैं। इससे पहले हम दिमाग में ये रख लें कि जो संयोजी बैंड है उसमें कैसे इलेक्ट्रॉन होते हैं। उसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन यानी कि संयोजी इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, ये भरे हुए होते हैं। मतलब वो इलेक्ट्रॉन जो किसी भी परमाणु के बाह्य कक्ष में है वो इलेक्ट्रॉन इस संयोजी बैंड में आएंगे। और चालन बैंड में कैसे इलेक्ट्रॉन होंगे? चालन बैंड की ऊर्जा अधिक है, मतलब वहाँ पे ऐसे इलेक्ट्रॉन होंगे जिनको उच्च ऊर्जा स्तर की आवश्यकता है, जब भरे जाएं तो जिनकी ऊर्जा उच्च हो। और ये ऐसे इलेक्ट्रॉन होते हैं जो कि परमाणु से मुक्त हो चुके होते हैं, वो अपने परमाणु का त्याग करके शेल से बाहर निकल चुके होते हैं और वो पदार्थ में घूमने में सक्षम होते हैं, यानी कि मुक्त इलेक्ट्रॉन जो कि धारा का चालन कर सकते हैं, धारा को प्रवाहित करते हैं, वो इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं चालन बैंड में यानी कि कंडक्शन बैंड में। अब बैंड डायग्राम देखें हम तो चालक का बैंड डायग्राम इस प्रकार का होता है। यहाँ पर हम देखें तो चालन बैंड और संयोजी बैंड के बीच में या तो बहुत थोड़ा सा ऊर्जा अंतराल होगा, ये गैप बहुत ही कम होगा, मतलब वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन आसानी से कंडक्शन बैंड में जंप कर सकते हैं। और जब वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं यानी कि वो मुक्त हो जाते हैं, वही इलेक्ट्रॉन चालन का काम करते हैं। और चालक में ऐसा ही होता है, इसलिए चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक होती है क्योंकि यहाँ पे वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन आसानी से कंडक्शन बैंड में जा सकते हैं। या फिर चालक में इस प्रकार का भी एनर्जी बैंड देखने को मिलता है। यहाँ पर कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड के बीच में कोई गैप ही नहीं है। वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड एक दूसरे को ओवरलैप कर चुके हैं, उसमें अतिव्याप्त हो चुके हैं। मतलब जो इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड में है वो कंडक्शन बैंड में आसानी से चालन कर सकते हैं और इसीलिए चालक की चालकता अधिक होती है, विद्युत धारा का प्रवाह आसानी से होता है। पर यदि हम विद्युत रोधी की बात करें तो इसका बैंड डायग्राम इस प्रकार बनता है। ये चालन बैंड और संयोजी बैंड के बीच में जो गैप है वो बहुत अधिक होता है, ये थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी अधिक होता है। और यदि हम हीरा की बात करें तो उसका वर्जित ऊर्जा अंतराल सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट के लगभग होता है, इसलिए तो हीरा कुचालक के किसी भी स्थिति में चालन का काम नहीं करता।
यहाँ वैलेंस बैंड में जो इलेक्ट्रॉन होंगे, भले ही वैलेंस बैंड इलेक्ट्रॉनों से भरा हुआ क्यों ना हो, वो ऐसे इलेक्ट्रॉन है जो अभी भी परमाणु के अंदर उसके संयोजी इलेक्ट्रॉन है, उसके बाह्य कक्ष में है, तो ये कभी भी चालन नहीं कर पाएँगे। इसका कंडक्शन बैंड यानी कि चालन बैंड पूर्ण रूप से खाली होता है और किसी भी स्थिति में वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में नहीं जंप कर सकते। हम चाहे ऊर्जा प्रकाशीय रूप से दें या विद्युत रूप से दें या फिर ऊष्मीय रूप से दें, किसी तरह से भी इलेक्ट्रॉनों को इतनी ऊर्जा नहीं दी जा सकती कि वो वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाएँ। यदि हम अर्धचालक में देखें तो वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच में गैप बहुत ही कम है, ये थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होता है। सिलिकॉन इसमें 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है और जर्मेनियम में 0.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसलिए तो अधिकतर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जर्मेनियम के बनाए जाते हैं, क्योंकि इसमें ऊर्जा अंतराल बहुत कम होता है, तो इसमें आसानी से वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉनों को कंडक्शन बैंड में पहुंचाया जा सकता है सिर्फ 0.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा देकर। शून्य केल्विन में वैलेंस बैंड में इलेक्ट्रॉन भरे हुए होते हैं और कंडक्शन बैंड खाली होता है। लेकिन कमरे के ताप में यदि हम देखें तो कुछ इलेक्ट्रॉन हमको कंडक्शन बैंड में भी नजर आ रहे हैं। कंडक्शन बैंड में नजर आ रहे हैं इलेक्ट्रॉन, लेकिन ये वैलेंस बैंड में हमको कुछ खाली जगह दिखाई दे रही है। इन खाली जगहों को हम कहते हैं होल्स। जिस प्रकार इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक आवेश वाहक होते हैं, उसी प्रकार होल धनात्मक आवेश वाहक होते हैं। एक्चुअली जो होल होता है वो अलग सा चार्ज पार्टिकल वहाँ पे नहीं है। इलेक्ट्रॉन की कमी, इलेक्ट्रॉन की रिक्तता को ही हम होल कहते हैं। चूँकि इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक आवेश है तो उसकी कमी को हम कहते हैं होल, यानी कि धनात्मक आवेश वाहक। तो रूम ताप में, कमरे के ताप में हम देखें तो जितने इलेक्ट्रॉन्स चालन बैंड में हैं उतने ही होल्स कंडक्शन बैंड में होंगे। और जैसे जैसे हम ताप बढ़ाते जाएँगे, वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन जंप करते जाएँगे। क्यों? क्योंकि वो ऊर्जा को अवशोषित कर रहे हैं, उनकी ऊर्जा बढ़ रही है, इसलिए वो पहुँच जाते हैं कंडक्शन बैंड में। और इसलिए एक शुद्ध अर्धचालक में जितने इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में होंगे उतने ही होल्स चालन बैंड में होते हैं।
अब हम चालक, विद्युत रोधी और अर्धचालक में अंतर देखते हैं। चालक, विद्युत रोधी, अर्धचालक। इसमें विद्युत प्रवाह सुगमता से होता है, इसमें विद्युत प्रवाह नहीं होता, इसमें विद्युत प्रवाह कम होता है। ताप वृद्धि के साथ इनकी प्रतिरोधकता बढ़ती है। इनका प्रतिरोध ताप गुणांक धनात्मक होता है। ताप वृद्धि का इनकी प्रतिरोधकता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इनका प्रतिरोध ताप गुणांक नगण्य होता है। ताप वृद्धि के साथ इनकी प्रतिरोधकता घटती है। इनका प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है। इनमें आवेशवाहक इलेक्ट्रॉन होते हैं। इनमें कोई आवेशवाहक नहीं होता। इनमें आवेशवाहक इलेक्ट्रॉन व होल होते हैं। अशुद्धियां मिलाने पर इनकी विद्युत चालकता कम हो जाती है। अशुद्धियां मिलाने पर इनकी विद्युत चालकता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अशुद्धियां मिलाने पर इनकी विद्युत चालकता बढ़ जाती है। इनमें संयोजकता बैंड और चालन बैंड में ऊर्जा अंतराल शून्य अथवा अत्यल्प होता है। इनमें ऊर्जा अंतराल अत्यधिक होता है, E G greater than three electron volt. इनमें ऊर्जा अंतराल चालकों से अधिक किंतु विद्युत रोधी से कम होता है, E G less than three electron volt. उदाहरण धातु, मानव शरीर, पृथ्वी आदि। उदाहरण कांच, लकड़ी, प्लास्टिक, अभ्रक आदि। उदाहरण सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम आर्सेनाइड आदि।